अध्याय चार अपनी भलाई बैठाते हैं परंत यदि हमारे सुसमाचार पर परदा पड़ा है तो वो नाश होने वालों ही के लिए पड़ा है और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धि को इस संसार के इश्वर ने अंधी कर दी है ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रती रूप है उसके तेजो मैसुसमाचार का प्रकाश उन पर न चमके क्योंकि हम अपने को नहीं परंतु मसी यश्व को प्रचार करते हैं कि वो प्रभू है और अपने विशे में ये कहते हैं कि हम यीशु के कारण तुम्हारे सेवक है। इसलिए कि परमेश्वर ही है जिसने कहा कि अंधकार में से जयोती चमके। और वही हमारे हिरदयाऊं में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की जयोती यिशुमसी के चहरे से प्रकाश मान हो कि ये असीम सामर्द हमारी और से नहीं वरन परमेश्वर की और से ठहरे हम चारों और से क्लेश तो भोगते हैं, पर संकट में नहीं पड़ते। निरुपाय तो हैं, पर निराश नहीं होते। सताय तो जाते हैं, पर त्यागे नहीं जाते। गिराय तो जाते हैं, पर नाश नहीं होते। हम यीशु की मृत्यु को अपनी देह में हर समय लिये फिरते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारी देह में प्रगठ हो। क्योंकि हम जीते जी सरवदार यीशु के कारण मृत्यु के हाथ में सौपे जाते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारे मरनहार शरीर में प्रगठ हो। सो मृत्यू तो हम पर प्रभाव डालती है और जीवन तुम पर और इसलिए कि हम में वही विश्वास की आत्मा है जिसके विश्य में लिखा है कि मैंने विश्वास किया इसलिए मैं बोला। सो हम भी विश्वास करते हैं इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने प्रभु यिश्व को जिलाया वही हमें भी यिश्व में भागी जानकर जिलाएगा और तुम्हारे साथ अपने सामने उपस्तित करेगा क्योंकि सब वस्तुएं तुम्हारे लिए हैं ताकि अ हम हियाव नहीं छोड़ते, यद भी हमारा बाहरी मनुशत्व नाश भी होता जाता है, तो भी हमारा भीतरी मनुशत्व दिन प्रति दिन नया होता जाता है, क्योंके हमारा पल भर का हलका सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्व पूर्ण और अनन्त महिमा उत्पन करता जाता ह और हम तो देखी हुई वस्तूओं को नहीं परंतु अन देखी वस्तूओं को देखते रहते हैं क्योंकि देखी हुई वस्तूओं थोड़े ही दिन की हैं परंतु अन देखी वस्तूओं सदा बनी रहती हैं